हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है JK Study Online. तो दोस्तों आज आपके लिए हम जो टॉपिक लेकर आए हैं वो है हमारा TRANSPORT AND COMMUNICATION वाला। हाँ जी दोस्तों, तो ये आपके कई सारे एग्ज़ाम के जो सिलेबस का जो हिस्सा है ये, तो इस हिसाब से ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। टॉप के 20 सवाल मैं आपके लिए इसमें से लेकर आया हूँ। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा और आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचाने वाला है ये आपके आने वाले बहुत सारे एग्जाम्स में। हाँ जी दोस्तों, तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के हमारे सवालों का सिलसिला। उससे पहले आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करते रहिए हमारी वीडियोस को। चलिए दोस्तों, सवाल नंबर वन जो है वो हमारी स्क्रीन पर ये रखा और सवाल नंबर वन में कहा गया है which of these is the most efficient form of transport over long distances, ठीक है ना। तो ये इन्होंने कहा है कि नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सा जो है वो मोस्ट एफिशिएंट माना जाता है, ठीक है, लॉन्ग डिस्टेंसेस के लिए specially. Options are air transport, A option कहता है, बी ऑप्शन कहता है वाटर TRANSPORT, सी ऑप्शन कहता है road TRANSPORT and D option कहता है all of the above. A B C D चार ऑप्शंस आपके पास हैं और इनमें से जो सही वाला है कौन सा है, एयर TRANSPORT, वाटर TRANSPORT या फिर रोड TRANSPORT या फिर ऑल ऑफ द अबव, कौन सा इनमें से आपका होने वाला है। हाँ जी दोस्तों, दोस्तों इसमें से जो है ये माना जाता है हमारा वाटर TRANSPORT वाला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू जो है वो कहता है which of the following states ranks first in India in length of roads, है ना। लेंथ ऑफ रोड्स के हिसाब से कौन सी स्टेट जो है जिसका फर्स्ट रैंक हमारे इंडिया में आता है, ठीक है। सो ऑप्शंस आपके सामने ये रहे। ए में कहा गया है महाराष्ट्र, बी में कहा गया है उत्तर प्रदेश, सी में कहा गया है मध्य प्रदेश और डी में कहा गया है Rajasthan. A B C D चार ऑप्शन है, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान। इनमें से कौन सा जो है आपका सही होने वाला है। तो दोस्तों मुझे लगता है इसका 99% लोगों को ऑलरेडी पता है, ये महाराष्ट्र में जो है देखने को ये चीज़ मिलती है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है और क्वेश्चन नंबर थ्री में कहा गया है dash carries 40% of road traffic of India, है ना। सो डैश कैरीज है ना, कौन करता है 40% of road traffic of India, ठीक है ना। तो ऑप्शंस आर, ए में कहा गया नेशनल हाईवेज, बी में कहा गया है स्टेट रोड्स, ठीक है ना, सी में कहा गया डिस्ट्रिक्ट रोड्स एंड डी में कहा गया है विलेज रोड्स, ठीक है ना। तो कौन कैरी करता है 40% of road traffic of India, ठीक है। अब आपको इसका आंसर बताना है। ए बी सी डी चार ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए हैं दोस्तों, तो इनमें से कौन सा आपका सही होने वाला है, ठीक है। हम सबको पता है कि नेशनल हाईवेज पे ही सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ भागती हैं, तो ये आपका सही आंसर होने वाला है।
ये आपका है क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे पूछा गया है the east west corridor of the golden quadrilateral connects which of the following centres है ना। हमारा जो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है ऑफ the golden quadrilateral ये कनेक्ट करता है which of the following centres है ना, कौन कौन से सेंटर्स को करता है connect. Options are Silchar and Porbandar, B में कहा गया गुवाहाटी एंड अहमदाबाद, सी में कहा गया कंडला एंड तिनसुकिया तिनसु तिनसुकिया एंड डी में कहा गया है ईटानगर एंड जमुना नगर, ठीक है ना। Silchar, Porbandar, Guwahati, Ahmedabad, Kandla and Tinsukia, Itanagar and Jamuna Nagar. A B C D चार ऑप्शंस आपके पास हैं दोस्तों, और इनमें से जो सही है वो है हमारा सिलचार एंड पोरबंदर, बोले तो option A is your correct answer, ठीक है। चलिए ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे पूछा जा रहा है the national highway connecting Indore to Jaipur is, है ना, जो नेशनल हाईवे इंदौर को कनेक्ट करता है जयपुर से उसका कौन सा नाम है? Fifty two, forty seven, zero three या फिर forty six. A B C D चार ऑप्शन है, बावन, सैंतालीस, तीन या फिर छियालीस। ए बी सी डी चार ऑप्शन दोस्तों आपके पास हैं और आपका जो सही आंसर है वो है फिफ्टी टू, ठीक है, ये वाला। ये है आपका बहुत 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 इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से जुड़े हुए सवाल मैक्सिमम टाइम जो है ये पूछे जाते हैं, तो जिन लोगों को पता नहीं है तो पता होना चाहिए वैसे आपको। So golden quadrilateral project of India joins है ना, कौन कौन से ये बड़े शहर हैं जिनको गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो है वो ज्वाइन करता है। ए ऑप्शन कहता है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। दूसरा कहता है Delhi, Jhansi, Bengaluru and Kanyakumari. C option कहता है Srinagar, Delhi, Kanpur, Kolkata and D option कहता है पोरबंदर, बेंगलुरु, कोलकाता एंड कानपुर। तो दोस्तों ये सबको ही पता है कि ये चार बड़े शहरों को कनेक्ट करता है जो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता है, ठीक है ना। तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से जुड़े और भी बहुत सारे सवाल आते हैं, तो हमारी वीडियो में जो भी सवाल आएंगे हम उनको डिस्कस ज़रूर करेंगे और आप जो है इसको ज़रूर याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन जिसमें कहा गया प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना इस रिलेटेड टू, ठीक है। ये जो प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना है ये किससे रिलेटेड है ये आपको बताना है। योर ऑप्शंस आर, ए में कहा गया है कम्युनिकेशन, बी में कहा गया है सोशल इंटीग्रेशन, सी में कहा गया है linking of rivers and D में कहा गया है डेवलपमेंट ऑफ हाईवेज, ठीक है। सो ए बी सी डी चार ऑप्शन आपके सामने हैं, communication, social integration, linking of rivers, development of highways, चार ऑप्शंस हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे पूछा जा रहा है तो इसमें है इसका सही जवाब है ये वाला, ठीक है, डेवलपमेंट ऑफ हाईवेज, ठीक है, इसकी बात की जाती है इसमें। चलिए देन ये है हमारा क्वेश्चन नंबर एट और क्वेश्चन नंबर एट में हमसे पूछा जा रहा है out of the following which national highway does not pass through state of Madhya Pradesh ना। नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन सी ऐसी हाईवे है जो does not pass through state of Madhya Pradesh, ये आपको बताना है। ऑप्शन आर एन एच थ्री, ठीक है, बी में कहा गया एन एच ट्वेल्व, सी में कहा गया N H seven and D में कहा गया एन एच एट, ठीक है ना। तो कौन सी जो है वो पास नहीं करती है मध्य प्रदेश से, ठीक है। चार ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए हैं दोस्तों, अब आपको ढूंढना है इसमें से सही वाला जवाब, तो सही वाला जवाब है एन एच एट, ठीक है ना। अब आपको ये याद रखना है कि ये जो बाकी है ये सारे पास करते हैं, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये मध्य प्रदेश वाला, ठीक है। इसके बाद क्या है आपका, ये क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों। और क्वेश्चन नंबर नाइन में हमसे क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइन में जो है इसमें हमसे ये पूछा जा रहा है कि इसमें पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना इज, ठीक है। तो भैया क्या है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना? ऑप्शंस बहुत सिंपल हैं, मतलब एक ही बार पढ़ के आपको समझ आ जाएगा। पहला कहता है to augment road connectivity and provides food grains to the poorest of the poor at cheaper rates, ठीक है। तो जब सड़क की बात हो रही हो तो ये किस तरह से सही ऑप्शन होगा। चलिए खैर, बी जो है वो कहता है to facilitate patrolling of the area to prevent misuse of electricity by unauthorised persons, ठीक है। सी ऑप्शन कहता है to help police to reach places of crime modify, ये क्या है, ये शायद यहाँ पर जो है ये हो चुकी है हमसे, ये स्विफ्टली था यहाँ पे, ये विफ्टली आ रहा है, ये टाइपिंग मिस्टेक में ये चीज़ हो गई थी यहाँ पे। टू कंट्रोल क्राइम स्पर्ट, ठीक है। फिर तीसरा चौथा जो हमारा ऑप्शन है ये है to develop community villages, community to develop community life in villages which are not well connected, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है वो हमारा क्या होने वाला है, वो हमें पता है कि वो है ये वाला, ठीक है। तो ये काफ़ी आसान सवाल था, एक बार पढ़ के सबको समझ आ जाता है। उसके बाद हमारे पास है ये क्वेश्चन नंबर टेन जिसमें कहा गया है when was the first railway line opened in India and between which stations. ये बहुत आसान है और मुझे लगता है कि ये ना शायद सैकड़ों बार अलग-अलग पेपर्स में ये सवाल पूछा गया है और अभी तक पूछा जाता है, ठीक है। तो पहली रेलवे लाइन जो हमारे भारत में थी वो कब ओपन हुई और किन-किन स्टेशंस के बीच में जो है वो चलती है। Options are between Delhi Agra in 1854, B कहता है between Bombay and Pune in 1853, ठीक है, between Bombay to and Thane in 1853 and none of the above. So चार ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए दोस्तों। मुझे लगता है इसका जो है 99% लोगों को ऑलरेडी इसका जो आंसर है वो पता होगा, लेकिन अगर नहीं है तो बता दूं ये बॉम्बे से थाने तक चली थी अट्ठारह में, ठीक है ना, between Bombay and Thane in 1853, ठीक है। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 11 जो कहता है the East Central Railway Zone headquarters is located at, है ना। पूछा जा रहा है कि जो ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन का हेडक्वार्टर है वो कहाँ देखने को मिलता है, मतलब कहाँ लोकेटेड है, पटना, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर या फिर कटिहार। चार ऑप्शन है, कटिहार है, मुजफ्फरनगर है, हाजीपुर है, पटना है, ए बी सी डी, ठीक है। हमने आपको ये बता दिए, तो अब आपको बताना है कि इसमें से जो सही वाला है आपका वो कौन सा होने वाला है, तो वो है आपका ऑप्शन बी, जिसको हम लोग हाजीपुर कहते हैं, ठीक है। चलिए ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कहा जा रहा है headquarters of which one of which one among the following railway zones in India is situated at the highest elevation from the mean sea level, ठीक है ना। आपको बताना है हेडक्वार्टर्स कौन सा है इन नीचे दिए गए रेलवे जोन्स में से इन इंडिया is situated, जो कि सिचुएटेड है at the highest elevation from the mean sea level, ठीक है। Options are East Central Railway, South Eastern Railway, South Western Railway या फिर West Central Railway. A B C D चार ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए दोस्तों, और इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, बोले तो साउथ वेस्टर्न रेलवे, ठीक है। ये रहा हमारा आज के वीडियो का थर्टींथ क्वेश्चन, ठीक है ना। और इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि in which one of the following places headquarters of a railway zone is located, ठीक है ना। नीचे दिए गए जो प्लेसेस हैं आपको बताना है कि इनमें से कहाँ जो है एक किसी न किसी रेलवे जोन का हेडक्वार्टर हमें देखने को मिलता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये अभी अभी जो है हमने ऐसा ही सवाल एक पूछा था, कानपुर, लखनऊ, हाजीपुर या न्यू जलपाईगुड़ी, है ना। अभी दोस्तों हमने हाजीपुर की बात की थी कि वहाँ पर तो एक है ही, तो ये जो है आपका करेक्ट हो जाता है इसी से ही, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये जो बाकी है ये आपके गलत है, ठीक है। चलिए इसके बाद हमारा जो अगला सवाल है वो क्या है, वो कहता है on which rail station section the first CNG train was launch. ना आपको बताना है कि कौन से रेल सेक्शन में जो है पहला सीएनजी ट्रेन जो है उसको लॉन्च करा गया था, ठीक है। Delhi Agra section, Rohtak Chandigarh section, Delhi Chandigarh section या फिर रेवड़ी रोहतक सेक्शन, रेवाड़ी रोहतक सेक्शन इसको कहते हैं, ठीक है ना। ए बी सी डी चार ऑप्शन हैं आपके सामने। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपसे पूछा जा रहा है और इसका जो सही आंसर है वो, सॉरी हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपसे पूछा जा रहा है, उसका जो सही आंसर है वो है आपका रेवाड़ी रोहतक सेक्शन जो है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है।
सवाल नंबर पंद्रह दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जिसमें कहा गया which of the following states become the first state where the railway track was made on the PPP model, है ना। कौन सा ऐसा पहला रेलवे ट्रैक है जो बना हुआ है पीपीपी मॉडल की बेस पर, ठीक है ना। ऑप्शंस are Kerala, Gujarat, Karnataka, Maharashtra, है ना, ये आपको बताना है। केरला, गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र, चार ऑप्शंस हमने आपको बता दिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है वो आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों, और इसका जो सही आंसर है वो गुजरात है, ठीक है। बहुत बार इसको जो है खबरों में भी ये रहता है और इसको जो है कई बार पूछा जा चुका है पेपर्स में भी। चलिए हमारा अगला वाला जो सवाल है ये कहता है the headquarters of Konkan railway is situated at, ना। कोंकण रेलवे का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ सिचुएटेड है? बेंगलुरु में है, पंजिम में है, नावी मुंबई में है, फिर Vasco da Gama. A B C D चार ऑप्शंस हमने आपको बता दिए। तो अब आपको जो है इसका सही वाला ऑप्शन जो है वो चुनना है, वो है आपका नवी मुंबई में, ठीक है। इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। ये आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कहा गया कि what is the correct sequence of the following rail tunnel by length in descending order, ना। सो आपको बताना है करेक्ट सीक्वेंस जो है फॉलोइंग रेलवे रेल टनल्स का बाय लेंथ, ठीक है ना, और वो भी डिसेंडिंग ऑर्डर में। अब ऑप्शंस आपके सामने ये रहे, पीर पंजाल, नथुवाड़ी, बिरदेवाड़ी। दूसरा ऑप्शन कहता है कुरबुड़े, पीर पंजाल, नथुवाड़ी, बिरवेड़े, बिरदेवाड़ी, ठीक है ना। सी ऑप्शन कहता है बिरदेवाड़ी, नथवाड़ी, पीर पंजाल, करबुड़े। डी ऑप्शन कहता है नथुवाड़ी, बरदेवाड़ी, करबुड़े या फिर पीर पंजाल, है ना। चार ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए दोस्तों, तो इनमें से जो सही वाला है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है ना। ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। फिर आपका ये रहा क्वेश्चन नंबर एटीन, जिसमें कहा गया है what is the name given to indigenously developed train eighteen, ठीक है ना। ये जो हमारी इंडिजीनियसली डेवलप्ड ट्रेन एटीन है, इसका, इसको क्या नाम दिया गया है? हमसफ़र एक्सप्रेस कहा गया है, वंदे भारत एक्सप्रेस कहा गया है, अनन्या एक्सप्रेस कहा गया है या फिर तेजस एक्सप्रेस कहा गया है। बहुत मज़ेदार सवाल है। ए बी सी डी चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर ये रहे और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। इसको हम लोगों ने वंदे भारत एक्सप्रेस कहा था। मुझे लगता है ये बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता होगा अगर आप अपडेट रहते हैं लगातार चीज़ों से तो। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, जिसमें कहा गया है the first Kisan rail which was flagged recently operates from, पहली Kisan rail which was flagged recently operates from, ठीक है ना, कहाँ से कहाँ तक? Devlali to Nashik, Barauni to Tatanagar, Amravati to Delhi या फिर मुंबई टू चेन्नई है। ये दो हज़ार बीस की है वैसे ये चीज़। तो ए बी सी डी चार ऑप्शंस आपके सामने ये रहे दोस्तों। ए बी सी डी चार option, Deolali to Nashik, Barauni to Tatanagar, Amravati to Delhi, Mumbai to Chennai. तो इन चारों में से जो है आपका कौन सा जो है वो सही होने वाला है, तो वो होगा आपका कौन सा, वो है आपका ऑप्शन ए, बोले तो देवलाली टू नासिक, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो का आखिरी सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा जो बहुत जबरदस्त है। The National Rail and Transportation Institute is located is situated in, ठीक है ना, आपको बताना है कि जो हमारा national rail and transportation institute है वो सिचुएटेड है कहाँ पे? वडोदरा में है, मुंबई में है, कोलकाता में है या फिर चेन्नई में है? वडोदरा, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, एक बार फिर से आप जो है इसके ऑप्शंस को सुन लीजिए। और इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है आपका कौन सा वाला, वो है आपका ऑप्शन ए, बोले तो वडोदरा में ये सिचुएटेड है, ठीक है। तो दोस्तों COMMUNICATION AND TRANSPORTATION से आज जो है हम आपके लिए ये लेकर आए थे, ठीक है। और मुझे लगता है ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हुआ होगा क्योंकि ये काफ़ी मज़ेदार सवाल था TRANSPORT AND COMMUNICATION से, ठीक है। तो आपको ये कैसा लगा और आपके इसमें से कितने करेक्ट हुए, आप जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मिलता हूँ आपके साथ अपने अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।